खेलो कड़ाई करने वाल मित्रूं लर्निंग प्लेटफॉर्म विज्वल आर्ट एंड जी के टुटोरियल पर आपका स्वगत है दोस्तों आज कर वीडियो है भारती इसका मुकालिन कलाकार शेलोज मुखर्ची का कला परीचे अगर आप कोई वीडियो पसंद आता है ये जा तो चैनल जूमने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरू परेज करती थी आए देखते हैं शेलोज मुखर्ची का कला परीचे अगर प्रसिद भारती समकालिन कलाकार शेलोज मुखर्ची का जन्व हुआ था दो नवंबर 1907 को कलकता में उनकी कला चेतना बच्पन स से ही मुखर होटी थी और बर्दमान के नदी किनारे के सुंदर प्रकरतिक वातावन रक्षों वायू तथा पक्षियों के कल्रद ने उन पर आरम से ही प्रभाव डाला था यही उनकी चित्रकारी की मूल प्रणना बन गया उनमें बच्पन से ही बहुत उत्साहा था जिसके कारण उन्होंने स्काउटिंग की ट्रेनिंग भी ने थी शेलोज मुखर जी ने 1928 में गवर्मेंट स्कूल आफ आर्ट कलकता में प्रविश लिया वा कला की शिक्षा लेने के बाद वो कुछ वर्षों तक इंपिरियल टेप को कंपनी में कला निर्देशा के पत पर काल गि किया था उन्हें बंगाल शेली की ववश्ट तक्री पसंद नहीं थी उसमें उन्हें महसूस होता था कि इसमें स्रजनात्मक प्रक्रिया के लिए कोई स्वतंत्रता ही नहीं है शेलो योखर जी की अगर शेली को जाना जाए तो उन्होंने अपनी सोतंत्र मार्ग अपनाया उन्होंने लोक कला के समान सहज आकरतियों का प्रयोग आरंभ किया तथा कांगड़ा कला की लियात्मत रंग्योजना को अपनाया शेलो जी ने भारतियता को खोए बिना आधुरीक भारती चित्रगार बनना चाते थे जिसे उन्हें पेरिस में सेजन तथा वोन गोब, एमस्रेडनम में रैंबॉर, वेनिस में टिंटो रेटो तथा हॉल्लेम में फ्रांज हॉल्स की करतियों के अत्रिक्त अनेक संगरहा ल और कई महान जीवित कलाकारों से उन्हें मुलाकात भी की थी। अधारना, आकरतियों का लंबापन, रेखा तथा वर्न की वेंजक्ता, रंगों के बलों का ठीक ठीक वितरण, रंगों की ताजी की गारह से तथा भारती लगुचित्रों और अजन्ता के तत्व जो द्रशे तत्व थे उनको लेकर उन्होंने अपनी शेलिक में आत्म साथ किया, बंगाल की लोक कलासे भावों को वेंजित एवं आकरतियों को वुत्रक करने की युक्ती और कांगरा तथा राजिस्थानी कलासे लयात्मत, परिश्कार एवं मनह स्तितियों तथा आवेकों को वेंजित करने की विडियों न सीखी, द्रंगों की गूँज तथा ताजगी के लिए वे प्रभावादी कला से भी प्रतित होते हैं इन सब के समाहार से उन्होंने मुलता मोलिक शेली विक्सित थी ये सब शेलियों का प्रभाव था इसके अबाब जोद्य उन्होंने इन सब को आत्मसाथ करने के बाद अपनी एक नई शेली विक्सित थी उनकी अगर प्रदर्शनियों को जाना जाये तो 1930 के लगभग से उन्होंने चित्रों का प्रदर्शन प्रारम कर गया था वर्ष 1937 में उन्होंने कलकत्ता में अपनी पहली एकर प्रदर्शन आयो जितुए और द्विदी विश्विद्य के वर्षों में कलकत्ता की अने क्रदर्शियों में भाग लिया 1937-38 में प्रांस, इटली, इंग्लेंड तथा हॉलेंड की यात्राइं की और हॉलेंड की स्काउट जम्बूरी में भाग लिया वे मिस्र, तिबबत तथा सिक्किम भी गए 1939 में बॉई स्कॉर्ट का जो हेड़कॉर्टर था कलकत्ता वहां गए तथा 1941 और 1943 में चोरंगी टेरस में भी उन्हें प्रदशनिया की 1944-44 के मति उन्होंने निश्चित एवं सीमी तरंग योजनाओं, ताजा और मुखर चित्रन पदती तथा तरंगातिक तक्निक में भारती जन जीवन का उन्होंने उप्युक्त दश्टिकोन से अंगन किया इन चित्रों की बहुत प्रशन सा हुई और उन्हें अनेक प्रश्काल भी प्राक्त हुए 1945 में वे दिल्ली चले गए और नई दिल्ली के टाउन हॉल में एकर प्रश्कनी की उन्हें दिल्ली की कई सामोहिक प्रश्कियों में भाग लिया और प्रुस्तर प्राक्त की ए 1950 में नई दिल्ली में उनकी सिहांव लोकां प्रश्कनी आयो जित्ती 1951 न की पैरिज प्रदशनी में उनकी दो करतियां सेल और दमाई में सम्मिर्सित की गई यह प्रदशनी का नाम तो चाहंकी प्रदशनियां संद्रित ही जहांके चित्र संद्रित किये गए गए उन्नीं सो साहट में परिस में शेलोज ने दिसंबर 1944 में दिल्ली के शारदा उपील स्कूल अफ आर्ट में कलाश अच्छा के बदपर कारी करना प्राहर नहीं किया इसके साथ साथ देश की अनेक भावों मेरे प्रदशनियां आउजित करते रहे उन्हें अनेक उत्तम पुरसकार में प्राप्त हुए में 1947 में उनके चित्रवी प्रदशित की गए थे भारत की तुल्णा में शेलोज को ये देशों में अधिक ख्याती मिली अंतराश्ट्री इस तर पर मानने पेरिस की सेलोदा माई जो प्रदशनिया हुई 1952 में उसके सदर से बना दिये गए वहाँ उन्हें अपनी कलाकरतियां प्रदशित करने का सुवब से मिला जहां विश्व विख्यात कलाकारों पिकासों रोतों लेजे आधी कलतियां प्रदशित हुई हैं इसके अतरिक अंतराश्ट्री कला आलट चुगों ने उनकी भुरी-भुरी प्रेशनशा की है, उनकी प्रेशनसात्मक अलोचनाई एवंचित्र बोजार जो की पैरिस में हैं, एशियाटिका, रोंग, आर्ट्स एंड लेटर्स, लंदन, रस्टूडियो, लंदन, रवर्ल्ड रिव्यू, लंदन रथा इस्ट एंड वेस्ट में प्राकाशित हुए, लगबग इसी समय उन्होंने दिल्ली पॉलिटेखनिक के कला विभाग में नोक्री कर ली थी, 1958 की राष्ट्री कला प्रदर्शनी में वे निर्णायक समेती के सदसे भी रहे, वे बोहमियन सोभात के एक सच्चे कला कार्ट, उनकी चित्र विशय थे, कि वे बिना परंपरागत रूपों की अनुकृती किये, चित्र निर्मित किये उन्होंने, जिसमें भारती आत्मा है, उनके विशय परंपरागत, शास्त्री या सहतिक नहीं है, प्रतीपल स्पंधन करते हुए देनिक जीवन को ही उन्होंने चित्रित किया है, अपनी रोजमर्रा की जिन्दगी जीते हुए, लंबे नर्नारी, प्रकृती के बदलते हुए रूप और पशुपक्षी उन्होंन अंकित किये हैं, खुली धूप और सरसराती हवा का भारती वातावरन उनके चित्रों में अनुभग किया जा सकता है, माती से प्रेरित होतु हुए भी उनकी सारी नारी आकरतियां पूनता भारतियां हैं, मार्ग के श्रमिक, प्रिड़ा करते पशुप, भीडभार अत्वा आज संगीतागी आदी भी भारती वातावरन से जुड़े हुए चित्रों की गए हैं, उन्होंने शास्त्री विश्यों से परहज नहीं हिया और नहें भीवे मौलिक विधी से चित्रों करते थे, यसी कि पैरिस में अंकित चुम्बन, शीर्षक, चित्र, खज्राहों, कोण का आधुरिक सफल संस्करण हैं, उन्होंने स्थिर जीवन तथा व्यक्ति चित्रों का भी अंकन किया है, विश्राम आधी के दर्शों का संयूजन, राजपुद्व, अदधी पर है, किन्तु शेली पूर्ट तह मोलिक है, उनका बोर शीशक चित्र, कांगडा, चेली तथा लोक कला की भावना से समानवय का सुन्दर उदाहरन हैं, उनके सभी चित्री सपष्ट और समझ में आने वाले हैं, उनमें व्यंग, हर्श, अत्वा, रोमांस की भावना भी है, शेलो जीन ने तेल रंगों का व्यंजक एवं लयादनक रेखा के साथ अद्बुद सामाजिस किया है, उन्होंने आकरतियों की गणशीलता यद भी उनकी अप्रकार्टिक है, तथापी मन, इस्तितियों, उत्तेजनाओं, आंत्रिक उत्साह, एवं गतीपूर्ण क्रिया कलाकों की व्यंजक है, कलाकों महान बनाने वाली सभी रिशेश्टनाएं उसमें मौजूद हैं, कुछ आलचकों ने उन्हें पैरिस की उत्पत्ती बताया है, पर यह उन पर मिध्यारोग है, समसार का कोई भी महान कलाकार ऐसा नहीं है, जिसने कहीं न कहीं किसी न किसी से प्रणना न ली हो, अपने निर्मार काल में प्रते कलाकार प्रणना लेता है, शेलो जी जब केवल प्रवल इक्षा होने पर ही चित्र बनाते थे उनकी मन में एक आवेग, एक उत्तेजना सी होती थी और वे तुरंट सित्रांकन करने लगते थे आवेग ना होने पर बहुत दिनों तो को चित्र नहीं बनाते थे और आंत्रिक प्रेड़ना तथा उत्तेजना होने पर कभी-कभी केवल एक घंटे में ही चित्र को पूरा कर देते थे यह कहा जा सकता है कि शेलो जी ने कोई परंपरा स्थापेत नहीं की है और उनका कोई अनुयाई नहीं है सच तो यह कि उनके समाँ चत्र कोई कर ही नहीं पाया जिन्होंने प्रेत्मी किया वे असफल रहे इसी से शेलो जी की अधिविद्या सिद्ध होती है धन के लालश में उन्हें कभी काम करने को प्रेवित नहीं किया उनके जो मेगाविश चात्र के उन्हें रामकुमार जी प्रमुक नाम हैं दिल्ली पॉले टेकनिक में उन्हें बड़े भाई की तरह समर्णित करते थे सब और उनमें मद्रा का इग्रेशन लग गया था तथा अकेले रहने के कारण उनका जीवन भी सुर्वेस्तित नहीं था जया अपासामी ने उन्हें उन्हें द्धाने का प्र रहने कारण निधन हो गए और मेत्यू के पश्चाथ उनकी कलाकरतियों की तीन प्रदरशनियां आयोजित गी गई एक पी जो दो नमबर 1907 को दिल्ली पॉले टेकनिक के कला भिवाग में लगी तूसरी 1961 में एकेडमी औफ आइनार्स कलकत्ता में और तीसरी प्रदरशनी उ इदिल्ली ने उनके उनके विद्यार्थियों के काम की एक प्रदरशनी 1986 में भी आयोजित की ती चेलोज मुखर जी ने आदूनिक भार की कला में निश्चित रूप से अपना योग दिया है और उनकी शेली अत्यंत प्राडवां हैं अब आईए उनकी को चित्रों को देख रंग तकनीक को देखकर आप अंधाज लागा सकते हैं कि पूरे भारतिय शेली पर आधाईते हैं यह नेश्चनल गेलरी ओफ मॉडर्न आर्ट में है मा और शिशु उनका चित्र यह उनका बनाए हुए लेंड्सकेप है एक यह लेंड्सकेप है जिसमें दो महिना कुत्ता बनाया है उन्होंने यह खेती काटते हुए महिलाए हैं कुछ खेतों में काम कर रहे हैं ये नदी किनारे दो महिनाहें बनाई हुए है ये-एक फैंसकेप है उनका यह चित्र है जिसे की बिरेन ऩिनai ने बनाया था यह उनका पोर्ट्रेट है शेललोज मुखर जी का पोट्रेट जो की बिरेन लेन ने बनाया था यह उनका चित्र नीशनल केल्री औ tubes मॉडर्न आर्ट में संग रही थे वी चित्र भी एक म्रदंग बजा रहा है एक महिला रत्ति कर रही है नेशनल गेलरी ऑफ मॉडर्न आर्ट में है पूरे भारतिय शेली पर आधायत उनके चित्रे हैं बोल्ड कलर्स में देखे जा सकते हैं ये शेलर्ज मुखरजी अगर आप कोई वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट्स करके बताईएगा और आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर और भी कलाकारों का परिशे देख सकते हैं उनकर कुछ प्रशनोतर के वीडियो भी है जो आपके लिए काफी महत्पून हो सकते हैं अच्छे सब ने पढ़ाई करते रहे हैं अपना खयाल रखिए गुड लग जैहिंद अच्छे सकते हैं